वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अश्विन सफलता के सारथी यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज डेट है तेईस अगस्त और हम बात करेंगे आज के Current Affairs के बारे में। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि Daily Current Affairs की वीडियो का नोटिफिकेशन रोज सब आप तक पहुंच सके। इसी के साथ हमारी ये वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, हाल ही में किसने वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप 2020 जीत ली है? तो इसको जीता है रोनी ओसुलिवन ने। देखिए, अगर मैं इनके बारे में बात करूं तो इन्होंने हराया है किरन विल्सन को, अठारह आठ से इन्होंने हराया है और उसके बाद यह वर्ल्ड चैंपियनशिप इन्होंने जीत लिया 2020 की। देखिए, यह जो वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतने वाले सबसे ओल्डेस्ट विनर बन गए हैं, इनकी एज है 45 ईयर। अगर मैं बात करूं वर्तमान में इनकी वर्ल्ड रैंकिंग क्या है तो ये सेकंड प्लेस पर है स्नूकर में, तो याद रखिएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो अन्य ऑप्शंस लिखे हुए हैं उनके बारे में, तो जो मैक्स वेरस्टैपेन है आपको याद आ जाना चाहिए क्योंकि हाल ही में इन्होंने सेवनटीन्थ एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स जीता है, ठीक है, और ये रेड बुल गाड़ी को चलाते हैं, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं लुइस हैमिल्टन के बारे में, देखिए लुइस हैमिल्टन से हमने काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस कवर किए हैं और ये 2019 के फार्मूला वन चैंपियन है और 2020 में इन्होंने सबसे पहले तो कई ग्रैंड प्रिक्स जीते हैं, जिनके बारे में अगर बात करूँ तो उन्होंने हंगरी ग्रैंड प्रिक्स जीता है, स्टेरियन ग्रैंड प्रिक्स जीता है, ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स जीता है और उसके बाद हाल ही में क्वेश्चन हमने कवर किया था जिसमें इन्होंने स्पेन ग्रैंड प्रिक्स जो है उसको भी जीत लिया है, ठीक है, या याद रखिएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ वॉल्टेरी बोटास के बारे में तो इस साल का पहला जो ग्रैंड प्रिक्स था वो ऑस्ट्रिया में आयोजित किया गया था, जिसको जीता था वॉल्टेरी बोटास ने। और जो लुइस हैमिल्टन है और जो वॉल्टेरी बोटास हैं ये दोनों मर्सिडीज़ गाड़ी को चलाते हैं, याद रखना है। इसके अलावा जो लुइस हैमिल्टन है यह ब्रिटेन के हैं और जो वॉल्टेरी बोटास हैं यह हैं फिनलैंड के। इसके अलावा जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स की घोषणा हुई है हाल ही में, अब उसके जो क्वेश्चंस थे उनको हमने Daily Current Affairs की वीडियोस में कवर नहीं किया है क्योंकि वे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था और काफ़ी बड़ा टॉपिक भी था, तो उसके लिए एक वीडियो जो है वह आज रिलीज़ हो जाएगी। उस वीडियो में जो नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स हैं उनसे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को कवर किया जाए, तो आप उस वीडियो को देखकर इंश्योर हो सकते हैं नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स के बारे में। बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। देखिए, हाल ही में किसने grandparents bag of stories नामक किताब लिखी है? इसको लिखा गया है सुधा मूर्ति के द्वारा। देखिए, सुधा मूर्ति जो है इनके सेवनटीन्थ बर्थडे पर इसको लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। और यह जो बुक है, अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो यह एक सीक्वल है। ये किसका सीक्वल है? इसके पहले एक बुक आई थी grandma's grandma's bag of stories. यह जो एक कलेक्शन है शॉर्ट स्टोरीज़ का, ठीक है। और अगर मैं इस बुक के बारे में बात करूं तो इसके पब्लिशर कौन होंगे? तो इसके पब्लिशर होंगे पेंगुइन रैंडम हाउस इंडियन, यह इसके पब्लिशर होंगे। देखिए, बात अगर हम करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो यहाँ पे आपको लिखे हुए दिख रही हैं जेके रॉलिंस। इनके बारे में बात इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि हाल ही में इनकी एक फेरी टेल एक बुक आई थी बच्चों के लिए जिसका नाम था इकाबग, ठीक है। इकाबग को लॉन्च किया था जेके रॉलिंस ने और जेके रॉलिंस को तो आप जानते हैं क्योंकि ये हैरी पॉटर सीरीज़ की लेखिका हैं, काफ़ी फेमस है। बात मैं करूँ रस्किन बॉन्ड के बारे में तो हाल ही में इनकी भी बुक आई थी जिसका नाम था hop on my adventure on.
इसके अलावा रस्किन बॉन्ड की एक और बुक आई थी जिसका नाम था अ सॉन्ग ऑफ इंडिया, हाल ही में रिलीज हुई है इसलिए। अब मैं बात करता हूँ अमित शाह, अमित त्रिपाठी जी के बारे में, सॉरी अमित त्रिपाठी जी। देखिए अमित त्रिपाठी जी जो हैं इनकी हाल ही में एक बुक आई है जिसका नाम है सोहेल देव, ठीक है, याद रखिएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड ने सूरत में कौन सी बोट को लॉन्च किया है? तो यह बोट है इंटरसेप्टर बोट ICGS 454। देखिए यह जो बोट है ना, इसका निर्माण किया गया है लार्सन एंड टूब्रो के द्वारा और इसकी लंबाई है 27 मीटर। और वर्तमान में अगर मैं बात करूं जो इंडियन कोस्ट गार्ड है इसके महानिदेशक कौन है, तो वह है कृष्ण स्वामी नटराजन। स्थापना हुई थी 18 अगस्त 1978 को। देखिए अगर मैं बात करूं ICG से जुड़े हुए कुछ Current Affairs के बारे में, तो हाल ही में गोवा शिपयार्ड ने ICG के लिए ऑफशोर पेट्रोल वेसल को जारी किया है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसको लॉन्च किया है। अब मैं बात करूं जिसका नाम क्या है, देखिए जो ऑफशोर पेट्रोल वेसल है ना, इसका नाम है सार्थक, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, यहाँ पे आपको लिखे हुए दिख रहा है आदित्य। देखिए आदित्य जो है हाल ही में यह एक सौर ऊर्जा से चलने वाली नौका है और यह भारत की सौर ऊर्जा से चलने वाली पहली नौका है और इसको हाल ही में गुस्ताव ट्रावे अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे लिखा हुआ दिखेगा सचेत। देखिए सचेत जो है यह एक शिप है, ICG का एक शिप है जिसको गोवा में कमीशन किया गया है, ये आपको याद रखना है। अगर मैं बात करूं ICG के बारे में, तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने हाल ही में एक सहयोग कर्जन नामक एनुअल जॉइंट एक्सरसाइज की है जापान के साथ, और ICG ने गोवा में सारेक्स SAREX 2020 exercise भी की है। इसके अलावा ICG की पहली महिला DGP बनी है नुपुर कुल श्रेष्ठ, आपको याद रखना है। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर होंगे? अगर हम इनके बारे में बात करें तो ये वर्तमान में जो हैं वह हमारे फाइनेंशियल सेक्रेटरी हैं राजीव कुमार जी। राजीव कुमार जी जो हैं ये 1984 बैच के IAS officer हैं। 10 बैंकों का जो विलय हुआ था, 10 बैंकों का विलय होकर जो 4 Bank बने थे उनमें इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, वह आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहे हैं अशोक लवासा जी, तो ये हमने क्वेश्चन हाल ही में डिस्कस किया था। अशोक लवासा जी ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है क्योंकि इनको एशियन डेवलपमेंट Bank के एक उपाध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया है। देखिए यहाँ पे आपको सुनील अरोरा जी लिखे हुए दिखेंगे। सुनील अरोरा जी जो हैं ये वर्तमान में हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ठीक है। एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है, उसके अंडर में 2 इलेक्शन कमीशन होते हैं, मतलब कि 2 चुनाव आयुक्त होते हैं। अगर मैं बात करूं सुशील चंद्र के बारे में, देखिए सुशील चंद्र जो हैं ये वर्तमान में भारत के इलेक्शन कमिश्नर हैं। एक इलेक्शन कमिश्नर है सुशील चंद्र, दूसरे हो जाएंगे राजीव कुमार, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वह है सुनील अरोरा, याद रखिएगा। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में किसने population projection for India and state 2011 to 2036 नाम से रिपोर्ट जारी की है? देखिए, इस रिपोर्ट को जारी किया गया है नेशनल कमीशन ऑफ पॉपुलेशन ने ministry of health and family welfare के अंडर में आने वाली नेशनल कमीशन ऑन पॉपुलेशन के द्वारा गठित एक टेक्निकल ग्रुप में पॉपुलेशन प्रोजेक्शन के लिए एक population programme for India state 2011-2036 यह रिपोर्ट जारी की गई है। अब इस रिपोर्ट में बताया क्या गया है, देखिए यह जो रिपोर्ट है ना, इस रिपोर्ट में इंडिया 2031 तक चाइना को पीछे छोड़कर दुनिया की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन मतलब कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। 2036 तक भारत की जो जनसंख्या है वह 152 करोड़ हो जाएगी, यह इस रिपोर्ट के अनुसार है। इसके अलावा जो सेक्स रेशो है ना वह नाइन्टी नाइन फोर थ्री है वर्तमान में, और यह अब हो जाएगा नाइन फिफ्टी सेवन मतलब कि नौ सौ सत्तावन एक हज़ार पर। मैं बात करूं इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं, जैसे कि जो अर्बन पॉपुलेशन है मतलब कि जो शहरी जनसंख्या है वह सत्तर प्रतिशत तक बढ़ जाएगी। नॉर्थ इंडिया में पॉपुलेशन ज़्यादा बढ़ेगी लगभग 54 परसेंट तक, और साउथ इंडिया में पॉपुलेशन बहुत कम बढ़ेगी 9 परसेंट तक। शिशु मृत्यु दर जो है वह 2036 तक 30 होगी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने स्टार 2020 सर्टिफिकेट किसे प्रदान किया है? तो इनका नाम है गणेश विलास लेंगरे। देखिए, अगर मैं इनके बारे में बात करूं तो गणेश विलास लेंगरे जी जो हैं यह ऑनलाइन कॉन्टेस्ट ऑर्गेनाइज करते हैं, साथ ही कई सारे एजुकेशनल वीडियोस भी ये बनाते हैं। और जो वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड है ना, लंदन में 2017 में इसकी शुरुआत हुई थी, और यह ऐसी पर्सनालिटीज़ को सम्मानित करने के लिए दिया जाता है जो पर्सनल, जो कि ह्यूमैनिटी मतलब कि जो मानवता वह यूनिवर्सल पीस जो रहती है, मतलब कि वैश्विक शांति के लिए अहम भूमिका निभाते हैं। अगर मैं बात करूं जो गणेश जी हैं, ये एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, ठीक है, और ये काफ़ी इन्होंने अच्छे कार्य किए हैं मानवता के लिए, इसलिए इनको ये सर्टिफिकेट प्रदान किया गया। अब मैं बात करूं अन्य ऑप्शंस के बारे में, तो यहाँ पे आपको लिखे हुए दिखेंगे जो डी कैटे विंसलेट हैं, अगर उनके बारे में बात करूँ, जो ऑप्शन डी है कैटे विंसलेट, इनके बारे में अगर मैं बात करूँ तो जो यह एक एक्ट्रेस है, ठीक है, और टाइटेनिक मूवी की ये लीड एक्ट्रेस थी जिनके बारे में बता चुका हूँ। तो इनको टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ने ट्रिब्यूट एक्टर अवार्ड से सम्मानित किया, इसलिए मैं इनके बारे में बात कर रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ कला नारायण स्वामी के बारे में, देखिए ये भारतीय मूल की नर्स हैं, इनको सिंगापुर में प्रेसिडेंशियल अवार्ड से सम्मानित किया गया, ये आपको याद रखना है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य में एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान की शुरुआत की गई है?
देखिए, यह राज्य है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के छतरपुर पुलिस ने हाल ही में एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान की शुरुआत की है और इस अभियान के तहत पुलिस ऐसे बुजुर्गों जो घर में अकेले रहते हैं, उनके भोजन से लेकर उनके स्वास्थ्य तक सभी की देखभाल करेगी। और यह अभियान मध्य प्रदेश पुलिस के आदर्श वाक्य देशभक्ति जनसेवा के अनुरूप चलाया जा रहा है, आपको याद रखना है। इसके अलावा हाल ही में शुरू हुई थी नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी, ठीक है, जो नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी थी वह क्या ऑर्गेनाइज कराएगी, वह कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट ऑर्गेनाइज कराएगी। तो नेशनल जो रिक्रूटमेंट एजेंसी है उसको लागू करने वाला भी पहला राज्य कौन सा बना है, वह मध्य प्रदेश बना है, आपको याद रखना है। जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है ना, इसको लागू करने वाला पहला राज्य बना है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के जो सीएम है वह है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। अगर मैं बात करूं अन्य ऑप्शंस के बारे में, देखिए जो गुजरात है, गुजरात ने शुरू की है किसान सहायता योजना, ठीक है, और जो इस योजना के अंतर्गत वह बीमा प्रदान करेगा किसानों को। और हाल ही में कर्नाटक ने एक ऐप लॉन्च की है, कैज्यू इंडिया ऐप, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर मैं बात करूं हरियाणा की, तो हरियाणा ने शुरू किया परिवार कल्याण योजना, याद रखिए। बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किसने ग्रीन डिपॉजिट प्रोग्राम को लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया है एचएसबीसी ने, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर मैं बात करूं इसके बारे में तो यह प्रोग्राम खास तौर पर कॉरपोरेट ग्राहकों के लिए लॉन्च किया गया है और इस प्रोग्राम के तहत जो Bank डिपॉजिट है ना, उनका उपयोग किया जाएगा पर्यावरण से अनुकूल जो परियोजना है उनको चलाने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। इससे लो कार्बन, क्लाइमेट फ्लेक्सिबिलिटी व सस्टेनेबिलिटी व इकोनॉमी को काफ़ी प्रोत्साहन मिलेगा, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं एचएसबीसी के बारे में, देखिए जो एचएसबीसी है ये एक मल्टीनेशनल इन्वेस्टमेंट Bank है, एक व एक फाइनेंशियल सर्विस कंपनी भी है। इसका हेडक्वार्टर है लंदन में, स्थापना हुई थी 1865 में। वर्तमान में इसकी जो सीईओ वह कौन है, तो वह है नोएल क्विन। अगर मैं बात करूं एचएसबीसी इंडिया के बारे में तो इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। इसके वर्तमान में सीईओ हैं सुरेश रोसा। देखिए बात करें अगर अन्य ऑप्शंस के बारे में, यहाँ पे आपको लिखा दिखेगा reserve bank of India. RBI ने चेक धोखाधड़ी को रोकने के लिए पॉजिटिव पे सुविधा की शुरुआत की है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं एचडीएफसी के बारे में तो हाल ही में एचडीएफसी के सीईओ अपॉइंट हुए हैं शशिधर जगदीशन। फेडरल Bank के बारे में बात की जाए तो हाल ही में फेडरल Bank के सीईओ भी अपॉइंट हुए हैं जिनका नाम है श्याम श्रीनिवासन। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर प्रदेश ने बुंदेलखंड क्षेत्र के जल संकट को हल करने के लिए किस देश के साथ साझेदारी की है? तो यह देश है इजराइल।
देखिए, अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो इसके अंतर्गत एक योजना की शुरुआत की जाएगी और यह योजना है ना, इजराइल की सहायता से योजना चलाई जाएगी। और यह जो योजना है, यह योजना बुंदेलखंड जैसे पानी की कमी वाले क्षेत्रों में नई टेक्नोलॉजीज़ जैसे कि ड्रिप इरिगेशन जो किसानों के लिए सहायक होती है काफ़ी, इसका उपयोग किया जाएगा। और इस योजना को भूजल प्रबंधन, सिंचाई और पीने योग्य पानी व जल प्रबंधन के लिए पूरे देश में आदर्श बनाने की कोशिश की जाएगी। अगर मैं बात करूं, यहाँ पे लिखा हुआ दिखा है उत्तर प्रदेश की बात हो रही है यहाँ पर, तो देखिए उत्तर प्रदेश में हो रहे सबसे ज़्यादा कोरोना टेस्ट, ठीक है, ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। और पूरे देश में जो मनरेगा है ना, मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला भी राज्य है उत्तर प्रदेश। इसके अलावा अगर मैं बात करूं इसराइल के बारे में, देखिए इसराइल जो है हाल ही में इसराइल ने एक एरो टू नाम की मिसाइल डिफेंस सिस्टम का सफल परीक्षण किया है और हाल ही में इसराइल ने यूएई के साथ शांति समझौता भी कर लिया। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए बात करूं कैपिटल की तो वह है जेरूसलम, करेंसी है न्यू सेकेल, पीएम कौन है तो वह है बेंजामिन नेतन्याहू, याद रखिएगा। अब मैं बात करूं अन्य ऑप्शंस के बारे में, देखिए जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश ने 1971 युद्ध में जो शहीद भारतीय सैनिक थे उनके लिए उनकी याद में एक युद्ध स्मारक बनाए जाने की घोषणा की है। अगर मैं बात करूं श्रीलंका के बारे में, देखिए श्रीलंका के बारे में बात करें तो श्रीलंका के हाल ही में चौथी बार प्रधानमंत्री बने हैं महेंद्र राजपक्षे। बात की जाए मालदीव्स के बारे में तो मालदीव्स फिर से कॉमनवेल्थ जो नेशंस हैं, कॉमनवेल्थ जो कंट्रीज़ हैं, उनका हिस्सा बनेगा, यह आपको याद रखना है। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किन मंत्रालयों के बीच में कौशल विकास के लिए साझेदारी हुई है? तो यह मंत्रालय है कौशल विकास मंत्रालय व शिपिंग मंत्रालय, मतलब कि इसका आंसर होगा C, A and B both. देखिए यह जो मंत्रालय है, अगर हम इनके बारे में बात करें तो ministry of skill development and entrepreneurship व मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के बीच ये समझौता हुआ है। और इस समझौते के अंतर्गत जो शिपिंग मंत्रालय है ना, उसका एक प्रोजेक्ट चल रहा है सागरमाला प्रोजेक्ट। तो उसके अंतर्गत जो कोस्टल एरियाज़ हैं, जो तटीय क्षेत्र हैं, वहाँ पर विकास के कार्य में काफ़ी तेज़ी आएगी। और जो स्किल्ड युवा हैं, जो कौशल जिन युवा हैं, वह इस कार्य में, इस डेवलपमेंट के कार्य में योगदान दे सकेंगे। देखा जाए काफ़ी अच्छी पहल है ये। अगर मैं बात करूं अन्य ऑप्शंस के बारे में, देखिए पहले हम बात करते हैं जो हमारे स्किल डेवलपमेंट जो मिनिस्ट्री है उसके मंत्री कौन है, तो वह हैं महेंद्र नाथ पांडे। बात करूं मैं शिपिंग मंत्रालय की, तो इसके जो मंत्री हैं, इसके जो राज्य मंत्री हैं, वह हैं मनसुख मंडाविया, याद रखिएगा। अब मैं बात करूं, यहाँ पे लिखे हुए देखेंगे आपको शहरी एवं आवास मंत्रालय, ministry of housing and urban affairs, इसके मंत्री हैं हरदीप सिंह, ठीक है। हरदीप सिंह जो है इनका आपको इसलिए मैं बात करना चाहता हूँ क्योंकि उन्होंने हाल ही में स्ट्रीट वेंडर्स के लिए और सोर्स लोन आवेदन के लिए एक ऐप लॉन्च किया है, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में कब वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे यानी कि विश्व वरिष्ठ नागरिकता दिवस मनाया गया? तो यह मनाया गया 21 अगस्त को। अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो यह दिवस वृद्ध लोगों को प्रभावित करने वाले मुद्दों के बारे में बताता है, मुद्दों के बारे में जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। जैसे कि कुछ मुद्दे हैं कि पहले तो उनका स्वास्थ्य, इसके अलावा उनके साथ जो होने वाला दुर्व्यवहार है उसको दूर करना, उनके प्रति सम्मान की भावना को बढ़ाना, इन सब के लिए यह डे मनाया जाता है। 1988 में यूएस के जो राष्ट्रपति थे रोनाल्ड रीगन, उन्होंने वृद्ध लोगों के लिए इस दिन को समर्पित किया और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 14 दिसंबर 1990 को 21 अगस्त को वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे मनाए जाने का फैसला किया है। देखिए अगर मैं बात करूं ग्यारह जुलाई की, देखिए 11 जुलाई को मनाया गया वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, है ना। बात करूं अगर मैं 20 जून की, तो 20 जून को वर्ल्ड रेफ्यूजी डे मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। इसकी इस बार की थीम थी एवरी एक्शन काउंट्स। 29 जून को मनाया जाता है नेशनल स्टेटिस्टिक डे के रूप में, क्योंकि इसी दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है पीसी महालनोबिस की, याद रखिएगा। हाल ही में पीसी महालनोबिस सम्मान भी दिया गया है, ठीक है। बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। हाल ही में किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर का निधन हो गया है? अगर मैं इनके बारे में बात करूं तो यह हैं गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन। देखिए गोपाल स्वामी कस्तूरी रंगन जो हैं, इन्होंने पिच क्यूरेटर के रूप में भी एक महत्वपूर्ण योगदान निभाया है बीसीसीआई में, और इनका जो क्रिकेट कैरियर था उसकी शुरुआत हुई थी 1948 में, और मैसूर की तरफ से इन्होंने रणजी ट्रॉफी से इसकी शुरुआत की थी। देखिए बीसीसीआई का जो मैदान है, बीसीसीआई के मैदान और पिच की जो कमेटी थी उसके ये प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। साथ ही कर्नाटक स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के ये वाइस प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे कुछ अन्य ऑप्शंस लिखे हुए हैं, जो रसेल किर्क्स हैं, ये पिक्सर के पिक्सल जो होता है उसके आविष्कारक हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है। बात अगर मैं करूँ निशिकांत कामत की, तो जो निशिकांत कामत हैं ये बॉलीवुड के डायरेक्टर थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। पंडित जसराज ये इम्पोर्टेंट हैं, इनका हाल ही में निधन हो गया है, ये जाने माने शास्त्रीय संगीतकार व गायक थे। एंजेला बक्सटन, इनका हाल ही में निधन हो गया है, ये ब्रिटिश टेनिस स्टार थी, इनका हाल ही में निधन हुआ है। अब हम बात करते हैं हमारा जो कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था उसके आंसर के बारे में, तो उसका आंसर है ड्रीम इलेवन हाल ही में आईपीएल 2020 का नया टाइटल स्पॉन्सर बन गया है। बात करते हैं हमारे आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, तो सर्वप्रथम जीआई टैग किसे प्रदान किया गया ये आपको बताना है आंसर में। चलिए इसी के साथ हमारी ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कल फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।